तो भाई जैसा एक्सपेक्टेड था, salman khan की कमबैक फिल्म tiger 3 ने बहुत सारी न्यूज़ बनाई है, लेकिन जैसा सोचा था उससे एकदम अलग टाइप की। फिल्म जब रिलीज हुई तो रिव्यूज थोड़े मिक्स टाइप के थे, कुछ लोगों ने एंजॉय किया तो कुछ ने pathaan से कंपेयर करके नीचा दिखा दिया। बट असली पंगा हो गया फिल्म के box office collection को लेकर, जिसने गिरगिट से भी ज्यादा तेज स्पीड से रंग बदलना शुरू कर दिया। और अब हर कोई जानना चाहता है tiger 3 का फाइनल रिजल्ट है क्या, फिल्म Hit वाली कैटेगरी तक पहुंची भी है या फिर फ्लॉप का ठप्पा लगा दिया। पहले दिन tiger 3 ने इंडिया के अंदर 43 करोड़ और पूरी दुनिया में 94 करोड़ का बिजनेस किया तो सबने खूब ताली बजाई। दिवाली पर रिलीज होने के बाद भी फिल्म का ऑलमोस्ट सेंचुरी तक पहुंच जाना ये सच में बहुत बड़ा अचीवमेंट था, एकदम इम्पॉसिबल काम। और फिर दूसरे दिन तो टाइगर ने पिंजरे से निकल के शिकार करना शुरू कर दिया, जिससे पूरा जंगल डर गया। दूसरे दिन इंडिया के अंदर 58 करोड़ माने सिर्फ 48 घंटों में tiger 3 हिंदी बेल्ट के अंदर सेंचुरी मार के रिकॉर्ड्स बना रही थी। चलो हैट्रिक वाले दिन भी फिल्म ने 43 करोड़ का बिजनेस कर दिया यार, सिर्फ इंडिया में, और 3 दिन में वर्ल्ड वाइड नंबर 240 करोड़ क्रॉस कर गया। अब salman khan फैंस जश्न मनाने की तैयारी कर ही रहे थे कि चौथे दिन का collection जब बाहर आया तो अचानक से वक्त बदल गया, जज्बात बदल गए, क्योंकि tiger 3 50% नीचे गिर के चौथे दिन सिर्फ 20 करोड़ का बिजनेस कर पाती है और पांचवें दिन तो और बड़ा झटका, सिर्फ 18 करोड़ पे टाइगर फिनिश। इस हिसाब से tiger 3 ने 5 दिनों में वर्ल्ड वाइड 300 करोड़ का नंबर टच कर लिया है यार। कोई और फिल्म होती तो लोग पगला जाते, सर पे बिठा लेते उसको, लेकिन स्पाई यूनिवर्स का प्रेशर और salman khan के टाइगर अवतार का एडवांटेज, मानो या ना मानो फिल्म का बिजनेस 400 करोड़ से ज्यादा होना चाहिए था। ज्यादातर लोगों ने इसका इल्जाम लगाया वर्ल्ड कप पे, टीम इंडिया ने पहले सेमीफाइनल खेला और अब फाइनल में पहुंच गए हैं हम। भाई देखो, टाइगर आ जाए और वो pathaan को भी साथ में लेकर आए, लेकिन हर हिंदुस्तानी के दिल में क्रिकेट हमेशा नंबर 1 रहेगा, इस बात में कोई शक नहीं है। इसीलिए हाँ मान लिया कि 15 नवंबर को tiger 3 का नंबर जो 40 से सीधा 20 करोड़ पे गिरा था, उसमें वर्ल्ड कप का पूरा योगदान था। लेकिन असली मुद्दा है 16 नवंबर का 18 करोड़ वाला collection. ये नंबर इतना नीचे कैसे गिर गया, जवाब मैं बताती हूँ आपको। अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारना, ये कहावत सिर्फ सुनी है हम लोगों ने, लेकिन thanks to tiger 3 के मेकर्स अब आंखों से इसके लाइव दर्शन भी हो रहे हैं। पता नहीं क्यों और किस लिए tiger 3 की रिलीज डेट 12 नवंबर सिलेक्ट की गई थी, क्या रीजन हो सकता है, जवाब कितना ढूंढो नहीं मिलेगा। 10 या 9 नवंबर को फिल्म रिलीज होती, अच्छा खासा लंबा वीकेंड मिलता tiger 3 को, और जैसा कंटेंट था फिल्म का, आराम से 500 करोड़ पे खड़े होते सलमान भाई। लेकिन ये जो दिवाली वाले दिन फिल्म को रिलीज किया ना, उसने आराम से फिल्म को अभी तक 200 करोड़ का चूना लगा दिया और भविष्य में नुकसान लंबा जाएगा। या फिर वर्ल्ड कप खत्म होने के बाद tiger 3 को लेके आते तो भी अच्छा खासा पैसा बना सकती थी फिल्म, क्रिकेट खत्म होने का हाइप सीधा tiger 3 को मिल जाता। लेकिन 12 नवंबर 2023 ये सबसे गलत डेट साबित हुई एक इवेंट फिल्म को रिलीज करने के लिए इंडियन सिनेमा की हिस्ट्री में। इसकी वजह से मौका मिल गया कुछ लोगों को टांग खिंचाई का और सबने बोल दिया salman khan का मैजिक खत्म, पब्लिक इनको देखना ही नहीं चाहती। अब एक इंटरेस्टिंग चीज और बताऊं आपको, tiger 3 का बजट पूरे 300 करोड़ का है और ये YRF की सबसे महंगी फिल्म है, ऐसा लिखा हुआ है बहुत जगह पे। देखो कितना भी गरिया लो आप tiger 3 को, फिल्म ने ना सिर्फ बजट क्रॉस कर लिया है बल्कि प्रॉफिट छापना भी शुरू हो चुका है जब आप ये वीडियो देख रहे हो।
और अभी दो हफ्ते पड़े हैं एनिमल के आने में, तब तक टाइगर 500 करोड़ तक पहुंच सकती है, पूरे चांसेस हैं। गदर टू का रिकॉर्ड टूटेगा या नहीं, जवाब मिल जाएगा। तो यार tiger 3 के सामने फ्लॉप लिखना तो गलत बात होगी, लेकिन वो लोग जो pathaan और जवान का रिकॉर्ड टूटते देखना चाहते थे, भाई उस हिसाब से tiger 3 को दो बार रिलीज करना पड़ेगा, तब जाके बादशाह shahrukh khan के थोड़ा पास पहुंचने की उम्मीद दिखेगी। नो कॉम्पिटिशन। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.